दोस्तों, आप सभी से निवेदन है, जैसे कि आप सभी को पता है कि 22 मार्च से लेकर के 31 मार्च तक सरकार द्वारा निर्देश दिया गया है कि कोई भी घर से बाहर नहीं निकले। जी हाँ दोस्तों, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप निर्देश का पालन ज़रूर करें। आज ज़रूरत है हम सबको अपने देश के लिए कुछ करने की, वो भी घर बैठे आप सहयोग दे सकते हैं अपने देश को इस महामारी से बचाने के लिए। दोस्तों ध्यान में रहे, यह भी एक प्रकार का देशभक्ति ही है। दोस्तों आप पूरी दुनिया के लिए कुछ भी नहीं हैं, लेकिन आप अपने परिवार के लिए पूरी दुनिया हैं। आप सुरक्षित हैं तो आपकी दुनिया सुरक्षित है, आपका पूरा परिवार सुरक्षित है, आपका पूरा अपना देश सुरक्षित है। तो ज़रूर दोस्तों इस बात को ध्यान में रखिए। दोस्तों इटली का अभी वो हाल है जो आज तक नहीं हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं ये चित्र जो है इटली के प्रधानमंत्री का है। दर्द भरी आंखों से उबलता हुआ आंसू आप खुद ही देख सकते हैं, और जो भी मजाक बना रखे हैं, घर से बाहर निकल रहे हैं, तो दोस्तों मजाक में नहीं लीजिए। जिन लोगों को कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन मजाक लग रहा है, वो इसके तस्वीर को बार-बार गौर से देखिए और सीख लीजिए। दोस्तों इटली के प्रधानमंत्री गेसेन कॉन्टेन कॉन्टे अपने देश में मरती हुई जनता को देखकर रो पड़े। एक देश का प्रधानमंत्री पावर में होने के बावजूद भी कुछ भी नहीं कर सकती है, मरती हुई जनता को देखकर कुछ भी नहीं कर सकती है। इंसान बेबस है, डॉक्टर बेबस है, और जो भी डॉक्टर है वो अपने कार्य में लगे हुए हैं। हमने हर संभव प्रयास किया, हर संभव काम किया, अब हमें केवल भगवान ही बचा सकता है। और दोस्तों वो भगवान है जो कि डॉक्टर कह सकते हैं, और डॉक्टर भी अपना कितना प्रयास करेंगे। आप अपने साफ सफाई, आप अपने हिफाजत आप खुद करें, इससे बड़ा कोई संभव काम नहीं हो सकता है। यहाँ पर देख सकते हैं इटली में रविवार को जब छः सौ इक्यावन लोगों की मौत हुई, वही आंकड़ा जो है अब करीब 10 गुना हो गया है। जी हाँ दोस्तों, 5500 पर पहुँच चुका है। आप सोच सकते हैं जहाँ छः सौ इक्यावन रविवार को हुआ और वो आंकड़ा 5500 पहुँच जाता है, तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितनी तेज़ी से ये सभी को रौंद रहा है। तो दोस्तों ज़रूरत है हम सबको एक साथ होने की, मतलब आप अपने घर बैठे जो भी सर, सरकार द्वारा निर्देश दिया गया है आप उस निर्देश का पालन करें। जो भी खाने पीने की सामान है आप अपने हिसाब से घर में ही मैनेज करें। कोई भी ज़रूरत काम हो सबसे पहले आप अपनी ज़िंदगी को प्राथमिकता दीजिए, जिससे कि आपका परिवार भी और आप खुद भी सुरक्षित रह सकें और पूरा देश भी सुरक्षित रह सके। दोस्तों, ये महामारी कोई आम महामारी नहीं है। एक बार अगर प्रवेश कर जाता है जिस इंसान के अंदर, उसका बहुत ही कम चांस रहा है बचने का। तो दोस्तों, इस तरह से चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। और दोस्तों, इस तरह से ये महामारी आगे भी फैलता रहा तो हम लोगों के लिए काफ़ी मतलब ख़तरनाक साबित हो सकता है। हम लोगों के लिए केवल नहीं, पूरा विश्व के लिए ये ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो आप सभी ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, खुश रहें। आज के इस वीडियो में DElEd BEd entrance exam 2020 को टारगेट करने के लिए पांचवा सेट स्पार्क से लेकर के आए हैं। तो प्रतिदिन शाम सात बजे चलती है, तो थोड़ा बहुत लेट हो जाती है, कभी-कभी टेक्निकल समस्या के कारण या फिर नेट नहीं चल पाता है तो वीडियो अपलोड नहीं हो पाती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जीके और जीएस मतलब सोशल साइंस और साइंस के क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो टोटल 120 मार्क के पूछे जाएंगे। तो आप लोगों को साइंस से 20 क्वेश्चन और जनरल नॉलेज यानी कि सोशल साइंस से आपका 20 क्वेश्चन, टोटल 120 मार्क का क्वेश्चन होगा। इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा, इसमें मैथमेटिक्स सब्जेक्ट नहीं है। और दोस्तों, एग्जाम की बात करें, एग्जाम कब होगा, तो एग्जाम के बारे में अभी कोई बात ही नहीं कीजिए तो हम सब के लिए ही अच्छा रहेगा। थोड़ा बहुत हम लोग ध्यान देंगे नर्वस रूप में। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान क्या है? भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान क्या है? आप सभी थोड़ा कमेंट भी करते चलिएगा और जो भी नए जुड़े हैं वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और जो लाइक कर दिए हैं बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें। हो सके तो इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए। भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? दोस्तों, लेह का नाम आप सुने ही होंगे। लेह जगह जो है भारत में है, यहाँ पर वर्षा सबसे कम होती है। आगे है, विश्व की सबसे गहरी समुद्र गर्त कौन सा है? बताइए, विश्व की सबसे गहरी समुद्री गर्त कौन सा है? दोस्तों, विश्व की सबसे गहरी समुद्री गर्त प्रशांत महासागर में स्थित है, आप सभी को पता है। और इस स्थित गर्त, ये गर्त को चैलेंजर गर्त कहा जाता है। तो इस तरह से इसका सही जवाब बी, बी हो जाएगा। और इसकी लंबाई की बात करें यानी कि गहराई की, तो ग्यारह हजार तैंतीस मीटर है। तो ध्यान में रखिए इस बात को भी। ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्ली, ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्ली किसके लिए विख्यात है?
स्वर्ण उत्पादन के लिए, उत्तम जलवायु के लिए, शिक्षा केंद्र के लिए या फिर मुर्गी पालन के लिए। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में कालगुर्ली जो है ये सोना उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ध्यान में रखिए, ये सही जवाब हो जाएगा। थारू लोगों का निवास स्थान कहाँ है? थारू लोगों का निवास स्थान कहाँ है? दोस्तों थारू लोगों का निवास स्थान उत्तर प्रदेश के एक प्रमुख अनु अनुजाति अनुसूचित जनजाति है और इसका क्षेत्र तराई क्षेत्र है जहां पर ये निवास करती है। तो उत्तर प्रदेश की तराई क्षेत्र हो जाएगा सही जवाब बी। आगे है, हजीरा उर्वरक कारखाना किस आधार पर आधारित है? किस पर आधारित है? हजीरा उर्वरक कारखाना किस पर आधारित है? दोस्तों इसका अगर सही जवाब की बात करें तो प्राकृतिक गैस पर आधारित है। हजीरा उर्वरक प्राकृतिक गैस पर आधारित है। आगे है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर अवस्थित है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर अवस्थित है? महानदी पर, गोदावरी पर, कृष्णा पर या फिर नर्मदा पर? दोस्तों नागार्जुन बांध जो है यह गोदावरी नदी पर आधारित है। ये हो जाएगा बी सही जवाब। आगे है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? पटना में, दिल्ली में, हैदराबाद में या फिर शिमला में? राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों सही जवाब हो जाएगा हैदराबाद में स्थित है। ध्यान रखिए, भारत किस खनिज के उत्पादन में आत्मनिर्भर है? भारत किस खनिज के उत्पादन में आत्मनिर्भर है? टीन, चांदी, सोना या फिर ग्रेफाइट? दोस्तों भारत जो है ग्रेफाइट उत्पादन करने में सेल्फ डिपेंड है। बी सॉरी डी इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे है, संगमरमर क्या है? संगमरमर क्या है दोस्तों? अवसादी चट्टान है, तलछटीय चट्टान है, कायांतरित चट्टान है या फिर अग्नेय चट्टान है। संगमरमर क्या है? दोस्तों संगमरमर जो है कायांतरित चट्टान है। सी सही जवाब हो जाएगा। पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? प्लूटो, शुक्र, मंगल या फिर बुध? दोस्तों पृथ्वी का निकटतम ग्रह की बात करें तो सही जवाब आपका हो जाएगा शुक्र। पृथ्वी का निकटतम ग्रह क्या है? शुक्र है। यहाँ पर ग्रह पूछा है तो शुक्र हो जाएगा दोस्तों।
तो दोस्तों यदि इसको हम सर्च करके देखें तो यहाँ पर पता चल रहा है शुक्र जो है जब सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है तो यह पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह है। सही है, निकटतम बिंदु पर होता है। इस अवधि के दौरान शुक्र जो है पृथ्वी का सबसे निकटतम ग्रह होगा। लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे समय हैं जब मंगल वास्तव में सबसे निकटतम ग्रह होता है, तो वो कुछ ऐसे स्थिति होते हैं तब, लेकिन वैसे वास्तव में यही शुक्र ही होगा। तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, महासागरों में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के क्या कारण हैं? महासागर में ज्वार भाटा क्यों उत्पन्न होते हैं? सूर्य के प्रकाश के प्रभाव से, पृथ्वी की घूर्णन की गति से, सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। दोस्तों बता दें, समुद्र का जल स्तर एक निश्चित अंतराल पर प्रतिदिन उठता है। क्या होता है? समुद्र का जल स्तर जो होता है प्रतिदिन निश्चित अंतराल पर ऊपर उठता है और जल स्तर को क्रमशः ऊपर उठने और नीचे उतरने को क्रमशः रूप से ज्वार भाटा कहते हैं। ज्वार और भाटा, उठने और नीचे आने की घटना को ज्वार भाटा कहते हैं। ज्वार भाटे पृथ्वी और चंद्रमा, ज्वार भाटे में क्या होता है, सॉरी पृथ्वी जो होता है चंद्रमा और सूर्य के पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण क्रिया के कारण उत्पन्न होते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त प्रभाव से उत्पन्न होते हैं। सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है सू जो नहर है यह जोड़ती है। सू नहर किसको किसको जोड़ती है दोस्तों बताइए, सू नहर किसको किसको जोड़ती है? पहला है तुरान और आंटोरियो को, आगे है आपका ऑप्शन बंगाल और त्रिपुरा को, आगे है सुपरियम और मशीन गन को, या फिर सुपीरियर और हॉरिन को, ह्यूरन को। दोस्तों सू नहर जो है यह सुपीरियर झील एवं ह्यूरन झील के मध्य में सेंट मेरी प्रताप से बचने के लिए एक नहर बनाई गई है, वही है सू नहर। तो सुपीरियर झील और ह्यूरन झील को आ, मतलब कि जोड़ती है, तो डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है आकस्मिकता निधि। आकस्मिकता निधि को राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है? बताइए दोस्तों, आकस्मिकता निधि से जो धन आती है सरकार को, बताना है उसे राष्ट्रपति कैसे खर्च कर सकता है? राष्ट्रीय संकट के समय, संसदीय स्वीकृति के बाद, संसदीय स्वीकृति के पहले, या फिर व्यय नहीं कर सकता। क्या होगा?
दोस्तों बता दें कि अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के अनुसार संसद एक आकस्मिक निधि की स्थापना करता है जो राष्ट्रपति की अधीनता में होता है तथा वह इसे संसदीय स्वीकृति से पूर्व खर्च कर सकता है। इसका मतलब सही जवाब इसका दोस्तों क्या हो जाएगा? संसदीय स्वीकृति के पूर्व भी खर्च कर सकता है, तो सी सही जवाब हो जाएगा। योजना आयोग का उपाध्यक्ष किसके समकक्ष होता है? योजना आयोग का उपाध्यक्ष जो होता है यह किसके समकक्ष होता है? दोस्तों पहला है उपराष्ट्रपति, राज्य मंत्री, कैबिनेट मंत्री या फिर सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश। अगर सही जवाब की बात करें तो योजना आयोग का उपाध्यक्ष जो होता है कैबिनेट मंत्री, मंत्री के समकक्ष होता है, तो सी सही जवाब हो जाएगा। मुख्य चुनाव आयुक्त को पदच्युत किया जा सकता है, मतलब पद को छोड़ना पड़ सकता है। कैसे? मुख्य चुनाव आयोग को पद अगर छुड़वाना हो तो कैसे कर सकते हैं, कैसे छुड़वाया जा सकता है? सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, मंत्रिमंडल के प्रस्ताव से या फिर संसद के दोनों सदनों के वो टू बाय थ्री बहुमत से। दोस्तों जब भी मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाना हो तो उसके लिए संसद के दोनों सदनों का जो है दो बटे तीन बहुमत प्राप्त करना होता है और इतना बहुमत काफ़ी है इनको हटाने के लिए, तो डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया है? बताइए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द को किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? बयालीसवां, पैंतालीसवां, इक्यावनवां या फिर तैतालीसवां। दोस्तों संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष यानी कि पंथ निरपेक्ष भी बोलते हैं, बयालीसवां संविधान संशोधन जो 1976 में हुआ है, आप सभी को पता होगा, और इसी संविधान संशोधन के दौरान जो है जोड़ा गया धर्मनिरपेक्ष या धर्म और सॉरी पंथ निरपेक्ष शब्द को। आगे है संविधान निर्मात्री परिषद की झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान निर्मात्री परिषद की जो झंडा समिति थे इनके अध्यक्ष कौन थे? श्री राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जेबी कृपलानी या फिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। क्या होगा फ्रेंड्स?
दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो जेबी कृपलानी जो थे संविधान निर्मात्री परिषद के झंडा समिति के अध्यक्ष थे। सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है सॉलिसिटर जनरल। सॉलिसिटर जनरल निम्नलिखित में से क्या होता है? बताना है आपको। सॉलिसिटर जनरल जो होता है ये क्या होता है? सरकारी अधिवक्ता, राष्ट्रपति का कानूनी अधिकार, या फिर कानूनी सलाहकार, या फिर प्रशासनिक अधिकारी होता है। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो आपको पता है कि राष्ट्रपति द्वारा प्रदत्त विधि विषय पर सलाह एवं सरकार के पक्ष को न्यायालय में प्रस्तुत करने के लिए जो महान्यायवादी की नियुक्ति की जाती है वही होता है महान्यायवादी, यानी कि सॉलिसिटर जनरल होता है। इसके कार्यों में सहायता देने के लिए सॉलिसिटर होते हैं, यानी कि महान्यायाधीशवादी जो होते हैं उनके सहायता के लिए, कार्यों में सहायता देने के लिए सॉलिसिटर होता है। फिर से सुन लीजिए, राष्ट्रपति द्वारा जो प्रदत्त विधि होता है उस पर सलाह एवं सरकार के पक्ष को न्यायालय में प्रस्तुत जो करता है वो होता है महान्यायाधीवादी होता है, महान्यायवादी होता है। और महान्यायवादी के कार्यों में सहायता करने के लिए सॉलिसिटर जनरल होता है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों आ, कानूनी सलाहकार हो जाएगा। सी सही जवाब होगा। आगे है, संविधान में अविशिष्ट शक्तियां किसमें सन्निहित होती है? भारतीय संविधान में अविशिष्ट शक्तियां बताना है कि किसमें सन्निहित होती है। राष्ट्रपति में, राज्य में, केंद्रीय मंत्रिमंडल में, या फिर संसद में। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो संसद में निहित होती है। डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, राज्य के नीति निर्देशक तत्व सिद्धांतों के राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय और शांति सुरक्षा से संबंधित है? दोस्तों बहुत बार इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है और यही क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो सिद्धांत हैं उन उनमें बताना है आपको कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा से संबंधित है। बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल दोस्तों बिल्कुल सही जवाब जिसका भी आ रहा है ऑप्शन ए अनुच्छेद इक्यावन, बिल्कुल सही जवाब है अनुच्छेद इक्यावन। रट जाइए दोस्तों इस क्वेश्चन को, हमेशा दिमाग में बैठा लीजिए हमेशा के लिए। केंद्र सरकार राज्यों को निर्देश जारी कर सकती है। केंद्र सरकार राज्यों को निर्देश जारी कर सकती है संघ सूची के संदर्भ में, राज्य सूची के संदर्भ में, समवर्ती सूची के संदर्भ में, या फिर उपरोक्त में से सभी। क्या होगा फ्रेंड्स इसका जवाब दीजिए।
दोस्तों, केंद्र सरकार है और राज्यों को अगर निर्देश देना हो तो संघ सूची के संदर्भ में भी दे सकता है, राज्य सूची के संदर्भ में भी दे सकता है, समवर्ती सूची के संदर्भ में भी दे सकता है। कहने का मतलब ऑल ऑफ these हो जाएगा, उपरोक्त सभी हो जाएगा। आगे है दोस्तों, भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन निम्नलिखित में से कौन बुला सकता है? भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन निम्नलिखित में से कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर उपरोक्त सभी। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुला सकता है? दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो राष्ट्रपति आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का पावर राष्ट्रपति के पास है। आगे है, अवमूल्य का अर्थ क्या है? अवमूल्यन का अर्थ क्या है? मूल्यों में कमी, सोने के संदर्भ में मुद्रा मूल्य में कमी, मुद्रा स्फीति में वृद्धि, राष्ट्रीय चरित्र में ह्रास। दोस्तों शब्द से ही पता चलता है अवमूल्यन यानी कि मूल्यों में कमी। लेकिन दोस्तों मूल्यों में कमी ये साधारण शब्द नहीं है। सोने के संदर्भ में मुद्रा मूल्य में कमी, मूल्य में तो कमी होगा लेकिन सोने के संदर्भ में मुद्रा मूल्य में कमी। तो दोस्तों ध्यान में रखिए, विशेष शब्द विशेष के लिए यूज किया गया है, तो इसका बी सही जवाब हो जाएगा। और दोस्तों अवमूल्यन के बारे में थोड़ा कुछ और जान लेते हैं। अवमूल्यन होने के संदर्भ में मुद्रा मूल्य में कमी लाना, अवमूल्यन होने के संदर्भ मतलब क्या हुआ? मुद्रा मूल्य में कमी लाना। मुद्रा स्फीति के चलते जब मुद्रा का प्रसार होता है तो मुद्रा के मूल्य में ह्रास भी होने लगता है। ऐसे कंडीशन में क्या होता है, व्यापारिक स्पर्धा बनाए रखने के लिए मुद्रा में कमी लाई जाती है। इसका मतलब ये हुआ निर्यात घटने की संभावना हो जाती है। तो इस तरह से अवमूल्यन को समझा जा सकता है। आगे है दोस्तों, बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? बंद अर्थव्यवस्था से आप क्या समझते हैं? निर्यात बंद होना, आयात निर्यात बंद होना, या आयात बंद होना, या फिर नियंत्रण पूंजी। बंद अर्थव्यवस्था का क्या मतलब हुआ? दोस्तों जब अर्थव्यवस्था बंद हो जाए, जैसे कि अभी अर्थव्यवस्था बंद है, कहने का मतलब आयात और निर्यात दोनों बंद है और अर्थव्यवस्था चौपट है। और अर्थव्यवस्था जब चौपट होने लगे तो सबसे खराब स्थिति आने की संभावना बनती है। तो यहाँ पर बी सही जवाब हो जाएगा।
विश्व कृषि एवं खाद्यान्न संगठन की स्थापना कब हुई? विश्व कृषि एवं खाद्यान्न संगठन की स्थापना कब हुई? कल के क्वेश्चन में भी दोस्तों ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला होगा। उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर उन्नीस सौ छियालीस। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो विश्व कृषि एवं खाद्य संगठन की स्थापना 1946 में हुआ, डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, निम्नलिखित में से बताना है कि लघु उद्योगों की क्या समस्या है। लघु उद्योगों की क्या समस्या हो सकती है? पूंजी का अभाव, विपणन जानकारी का अभाव, या फिर कच्चे माल का अभाव, या उपयुक्त सभी। क्या होगा दोस्तों? लघु उद्योगों की समस्या क्या हो सकती है? दोस्तों लघु जो उद्योग होते हैं तो लघु उद्योग इसलिए होता है क्योंकि पूंजी का भी अभाव हो सकता है, या फिर विपणन जानकारी का भी अभाव हो सकता है, या फिर कच्चे माल का भी अभाव हो सकता है। मतलब बहुत तरह की समस्या होती है लघु उद्योग के पास, इसलिए वो छोटे उद्योग हैं। आगे है, निम्नलिखित में से प्रत्यक्ष कर कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्रत्यक्ष कर कौन सा है? तो सबसे पहले जानना यह होगा कि प्रत्यक्ष कर होता क्या है। दोस्तों ये प्रत्यक्ष कर जो है वह कर होती है जिसे सरकार सीधे व्यक्ति से प्राप्त करती है। मतलब सरकार क्या करता है, व्यक्ति से सीधे प्राप्त कर लेता है, वो प्रत्यक्ष कर होता है। इस श्रेणी में आयकर आता है, इसे आयकर कहते हैं। इसमें करापात और कराघात एक ही बिंदु पर होता है। जब इकोनॉमिक्स के कुछ क्वेश्चन को देखेंगे तो उसमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन में ये क्वेश्चन गिनती में आता है, तो थोड़ा बहुत आप सभी क्षेत्र में ज़रूर ध्यान दीजिए। तो इसका सही जवाब दोस्तों हो जाएगा आयकर। आगे है, भारतीय स्टेट बैंक के अनुषंगी बैंकों की संख्या कितनी है? भारतीय स्टेट बैंक के अनुषंगी बैंकों की संख्या कितनी है? पाँच, सात, नौ या फिर ग्यारह। जो भी हमारे नए साथी जुड़े हैं, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपका लाइक हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो निश्चित रूप से वीडियो को ज़रूर लाइक करें। हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे कि और भी आपके साथ लाइव आ जाए तो और भी मज़ा आ जाएगा। दोस्तों भारतीय स्टेट बैंक के अनुषंगी बैंकों की संख्या सात है। कितनी है दोस्तों? सात है। आगे है, कोलार कोलार स्वर्ण खदानें किस राज्य में स्थित है? कोलार स्वर्ण खदानें किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र में, बिहार में, मध्य प्रदेश या फिर कर्नाटक? दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो कर्नाटक में है। कहाँ पर है? कर्नाटक में। कोलार स्वर्ण खदानें इंडिया के किस राज्य में है? तो कर्नाटक में है दोस्तों, याद रखिए। आगे है, भारत में कौन सा विनिर्माण उद्योग सर्वाधिक रोजगार प्रदान करता है? बताइए, भारत में कौन सा विनिर्माण उद्योग है जो सबसे ज़्यादा रोजगार प्रदान करता है? लोहा एवं इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी उद्योग या फिर चमड़ा उद्योग? क्या होगा फ्रेंड्स इसका सही जवाब? आप सभी थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिएगा और सभी कमेंट कीजिए, ऐसा नहीं कि दो चार किए और सभी देख रहे हैं। सभी कमेंट कीजिए और सही सही कोशिश कीजिए कि कमेंट करें। दोस्तों भारत में विनिर्माण उद्योग में सर्वाधिक जो जॉब देता है यानी कि रोजगार जो प्रदान करता है वो है आपका दोस्तों सूती वस्त्र उद्योग। क्या है? सूती वस्त्र उद्योग। आगे है, क्योंकि ये सबकी जरूरत है और दिन प्रतिदिन हमेशा की जरूरत है, सूती वस्त्र उद्योग सबसे ज़्यादा रोजगार प्रदान करता है। आगे है, निम्नलिखित देशों में कौन ओपेक का सदस्य नहीं है? निम्नलिखित में कौन सा देश है ओपेक का सदस्य नहीं है? अल्जीरिया, चीन, इंडोनेशिया या फिर यूएई। दोस्तों यह जो है एक कह सकते हैं संगठन है और उस संगठन का पूछा जा रहा है कि कौन सदस्य नहीं है। इसका डिटेल जानकारी तो मैं खास नहीं दे सकता हूं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा चीन जो है ओपेक का सदस्य नहीं है और वर्तमान में हो सकता है बन गए हो तो वो अलग बात है। आगे है जेनवाट सेनवाट सॉरी सेनवाट संबंधित है परोक्ष कर की दर से, प्रत्यक्ष कर की दर से, आयकर की दर से या फिर उपयुक्त में से कोई भी नहीं। दोस्तों बताना है सेनवाट जो है संबंधित है किससे संबंधित है? दोस्तों सेनवाट जो है परोक्ष कर की दर से संबंधित है, तो ए आपका सही जवाब यहाँ पर हो जाएगा। आगे है गंगा का उत्तरी मैदान बिहार के कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? गंगा का उत्तरी मैदान कोसी एरिया जो है आपको बताना है कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है।
दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो ये हो जाएगा छप्पन हजार नौ सौ अस्सी वर्ग किलोमीटर पर विस्तृत है, बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, पट्स किस प्रकार की स्थल स्थलाकृति को कहा जाता है? पट्स जो है किस प्रकार की स्थल आकृति को कहा जाता है? जलोढ़ पंख क्षेत्र, बाढ़ की विशेष स्थलाकृति, या फिर सपाट चोटी के पठार, या फिर लेटेराइट मिट्टी के प्रकार। क्या होगा फ्रेंड्स इसका जवाब आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिए, क्या होगा। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो पट्स जो है किस प्रकार की स्थलाकृति है, तो सपाट चोटी के पठार का नाम सुने होंगे, यही जो है आपका पट्स जो है कहलाता है। आगे है दोस्तों, उड़ीसा राज्य कब से आ, कब जो है पृथक किया गया, बताना है। उड़ीसा राज्य बिहार से कब अलग हुआ? सभी ऑप्शन आपके सामने हैं। क्या होगा फ्रेंड्स इसका सही जवाब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका जवाब दीजिए कमेंट बॉक्स में। दोस्तों बिहार, ये उड़ीसा जो है बिहार राज्य से कब अलग हुआ, इसका सही जवाब हो जाएगा 1936 में। और 2001 या 2000, 2000 ईस्वी में या 2001 ईस्वी में झारखंड अलग हुआ और उड़ीसा जो है 1936 में अलग हुआ है। आगे है, बिहार में किसान सभा का गठन की औपचारिक घोषणा कब हुई थी, बताइए। बिहार में किसान सभा गठन की औपचारिक घोषणा कब हुई थी? 1927, 1928, 1929 या फिर 1930 को। बिहार में किसान सभा गठन की औपचारिक घोषणा कब हुई थी? दोस्तों सही जवाब की बात करें तो 1928 हो जाएगा, 4 मार्च 1928 को। आ, आगे है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? अठारह सौ सत्तावन के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों ब्रिटिश प्रधानमंत्री जो है पॉम स्टर्न थे, तो यहाँ पर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, नेहरू राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना राजनीतिक, यह कथन किसका है, बताइए। नेहरू जी राष्ट्रभक्त हैं जबकि जिन्ना जो है राजनीतिक, बताना है ये कथन किसके द्वारा दिया गया है। दोस्तों आप मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का नाम सुने ही होंगे। इन्होंने प्रश्नोक्त कथन जो है अपनी पुस्तक में लिखी है, वह पुस्तक का नाम है India wins freedom. India wins freedom में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है लिखे हैं, तो इसका सही जवाब डी हो जाएगा, तो ध्यान में रखिए इस बात को। आगे है, महात्मा गांधी के राम राज्य के युगल सिद्धांत कौन से थे?
गांधी जी के रामराज के युगल सिद्धांत कौन था? सही साधन और सही लक्ष्य, अस्पृश्यता और मद निषेध, खादी और चरखा, सत्य और अहिंसा। दोस्तों ऐसे में लग रहा होगा आपको कि इनमें से तो लगभग सभी हैं। अगर सही में बात करें तो सत्य और अहिंसा ये दो रामराज के युगल सिद्धांत थे। ध्यान में रखिए, डी आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे है, निम्नलिखित में से कौन स्वराज दल से संबंधित नहीं था? स्वराज दल से संबंधित नहीं था मोतीलाल नेहरू, आयंगर या फिर राजगोपालाचारी या फिर विट्ठल भाई पटेल। कौन जो है स्वराज दल से संबंधित नहीं था? दोस्तों मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास ने 1 जनवरी 1923 ईस्वी को, कब? 1923 ईस्वी को जो है अखिल भारतीय खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। उनके अन्य सहयोगी जो थे विट्ठल भाई पटेल एवं आयंगर भी थे। राजेंद्र प्रसाद, श्री राजगोपालाचारी एवं वल्लभ भाई पटेल इनका विरोध किया था। क्या किया था? इनका विरोध किया था। तो क्वेश्चन था स्वराज दल से संबंधित नहीं है, तो सही जवाब दोस्तों बात करें तो यहाँ पर श्री ये हो जाएगा राजगोपालाचारी। आगे है दोस्तों, बहिष्कृत भारत पत्रिका से संबंधित थे। बहिष्कृत भारत जो है किस पत्रिका से संबंधित थे? ओ सॉरी, यहाँ पर इस तरह से क्वेश्चन है, बहिष्कृत भारत पत्रिका से संबंधित थे कौन? आत्माराम पांडुरंग, ज्योतिबा फुले, बाल गंगाधर तिलक या फिर भीमराव अंबेडकर। दोस्तों भीमराव अंबेडकर जो है बहिष्कृत पत्रिका से संबंधित है, डी सही जवाब हो जाएगा। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना किसने की? वीर सावरकर ने, उधम सिंह ने, भगत सिंह ने या फिर चंद्रशेखर आजाद ने? दोस्तों आपको बता दें कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1928 ईस्वी में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? दिल्ली में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? दिल्ली में हुई थी और चंद्रशेखर आजाद के नेतृत्व में हुई थी। डी सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। आगे है, विदेश में प्रथम स्वतंत्र भारतीय सरकार ने सरकार की स्थापना किसने की? विदेश में प्रथम स्वतंत्र स्वतंत्र भारतीय सरकार की स्थापना किसने की?
बरकत उल्ला ने, सुभाष चंद्र बोस ने, लाला हरदयाल या फिर राजा महेंद्र लाल सिंह ने। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो राजा महेंद्र लाल सिंह द्वारा जो है विदेश में सर्वप्रथम भारतीय सरकार की गठन की गई या स्थापना की गई। आगे है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों लाहौर अधिवेशन। लाहौर अधिवेशन कब हुआ था और बताना है कि इसी, इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे, ये भी बताइए दोस्तों कमेंट करके, कब हुआ और इसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे लाहौर अधिवेशन में। तो दोस्तों अगर बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन तो दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था और इसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। और इस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव भी पारित की, पारित किया गया था और 26 जनवरी और 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय भी लिया गया था। तो दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये उन्नीस सौ उनतीस का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था और इसमें पूर्ण स्वतंत्रता की मांग भी की गई थी और 26 जनवरी को निर्णय लिया गया कि स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। आगे है राजा सवाई जयसिंह द्वारा प्रथम वैधशाला कहाँ स्थापित की गई? राजा सवाई जयसिंह द्वारा प्रथम वैधशाला स्थापित की गई, बताना है कहाँ पर स्थापित की गई। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो जयपुर में स्थापित किया गया, ये सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? कौन सा ऐसा मुगल शासक है जिसका मकबरा, मकबरा जो है भारत में नहीं है? सभी ऑप्शन दोस्तों आपके सामने हैं। और जो भी हमारे नए साथी जुड़े हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, आपका लाइक हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और सपोर्ट करें। दोस्तों मुगल शासक बाबर एवं जहांगीर का मकबरा भारत में नहीं है। और दोस्तों बता दें कि बाबर का मकबरा काबुल में तथा जहांगीर का मकबरा लाहौर में स्थित है और यह लाहौर आपको पता है कि पाकिस्तान में है। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर जो है हम आपको बोले अभी कि बाबर और जहांगीर, तो जहांगीर तो यहाँ पर है लेकिन बाबर यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर जो है अगर दोनों रहता तो दोनों लेते ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको जहांगीर लेना है। मोहम्मद गौरी के किस दास ने, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की थी, बताइए। मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त की थी?
दोस्तों क्या होगा सही जवाब? दोस्तों बख्तियार खिलजी का नाम आप सुने ही होंगे। बख्तियार खिलजी ने, बख्तियार खिलजी मोहम्मद गौरी के दास थे दोस्तों। तो यहाँ यह जो है बंगाल और बिहार पर अपना विजय भी प्राप्त किया था। तो सी सही जवाब हो जाएगा। चालुक्य वंश के सबसे पहला शासक कौन था? काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चालुक्य वंश का सबसे पहला शासक कौन सा था? विक्रमादित्य, मंगलेश या फिर पुलकेश, पुलकेशिन या फिर पुलकेशिन प्रथम। एक द्वितीय है, एक प्रथम है। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो सही जवाब हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय जो थे चालुक्य वंश के पहला शासक था। तो इसका सही जवाब सी होगा। कमेंट करके बताइए कि इसका क्या होगा, हमें डाउट लग रहा है थोड़ा। आगे है, अष्टप्रधान मंत्रिपरिषद किसके शासन काल में थी? अष्टप्रधान, आठ प्रधान मंत्री परिषद आपको बताना है कि किसके शासन काल में थी। शिवाजी, कृष्णदेव राय, पेशवा या फिर अकबर। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो यहाँ पर शिवाजी राजे भोसले ये सही जवाब हो जाएगा। अष्टप्रधान मंत्री परिषद इन्हीं के शासन काल में हुआ। आगे है, इब्न बतूता की भारत यात्रा किस शासक के काल में संपन्न हुई? इब्न बतूता की भारत यात्रा किस शासक काल में संपन्न हुई? और इब्न बतूता खानदान से अलादीन एपिसोड नाम तो सुना ही होगा, ये भी चल रही है, तो आप सभी सोनी सब पर देख सकते हैं अलादीन सीरियल। मैं तो इंटरेस्ट रखता हूँ सीरियल में, मैं तो देखता हूँ और रोज़ देखता हूँ। 400 एपिसोड समाप्त कर दिए हैं और अभी जो है लगभग 401 या 2 इस तरह से देखने वाले हैं। तो दोस्तों सीरियल में होता यही है कि आगे क्या दिखाने वाला है, आगे क्या है दिखाने वाला, इसी चक्कर में जो है एक रात में 10 एपिसोड भी खत्म हो जाए तो भी दिल नहीं भरेगा। आपको बताना है इब्न बतूता की भारत यात्रा किस काल में, किस शासक के काल में संपन्न हुई। दोस्तों इसका सही जवाब अगर बात करें तो आपको पता है मोरस्को की यात्रा इब्न बतूता 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। किसके शासनकाल में? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था 1933 ईस्वी में। इस तरह से दोस्तों सुल्तान ने उसे दिल्ली का काजी भी बनाया था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक, ए सही जवाब।
आगे है रामानुज, रामानुजाचार्य जो आचार्य जो थे किससे संबंधित है? रामानुज आचार्य जो है किससे संबंधित है? भक्ति से, द्वैतवाद से, विशिष्टा, विशिष्टता द्वैतवाद से या फिर एकेश्वरवाद से। दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा विशिष्टता, विशिष्टता द्वैतवाद से संबंधित है। सी सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों वीडियो बहुत ही लॉन्ग हो चुकी है और वैसे अभी 50 क्वेश्चन और है बाकी, क्योंकि इसमें 100 क्वेश्चन ऐड किया गया है। तो चलते रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अपना टाइम है। सल्तनत काल में अधिकांश अमीर एवं सुल्तान किस वर्ग के थे? सल्तनत काल में अधिकांश अमीर जो हुआ करते थे और सुल्तान जो है वो किस वर्ग के हुआ करते थे? यहाँ पर चलते हैं, सभी ऑप्शन यहाँ पर है आपका तुर्क, मंगोल, ततार या फिर अरब। किस वर्ग के लोग अमीर और सुल्तान हुआ करते थे? सभी ऑप्शन दोस्तों आपके सामने है, क्या होगा सही जवाब? दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा तुर्क, तुर्क वर्ग के थे। ये क्या है, एक तरह का वर्ग है। आगे है सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? सांची का स्तूप किस शासक ने बनवाया था? बिंबिसार, अशोक, हर्षवर्धन या फिर पुष्यमित्र। पुष्यमित्र। और ये बिंबिसार कौन है? ये जो है अशोक के पिताजी हैं, ठीक ना। इनके गुरु थे आचार्य चाणक्य कौटिल्य, जो अर्थशास्त्र के रचनाकार हैं। दोस्तों इसका सही जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में आप सभी थोड़ा फास्ट बताइए। दोस्तों अशोक द्वारा बनवाया गया था सांची का स्तूप। किसके द्वारा बना बनवाया गया स्तूप? ये जो है अशोक के द्वारा। आगे है कुषाण शासक कनिष्क जो है इसका राज्य अभिषेक किस वर्ष हुआ था? कुषाण शासक का कनिष्क जो है इसका राज्य अभिषेक कब हुआ था बताइए। दोस्तों कुषाण शासक कनिष्क की तिथि अत्यंत विवादास्पद है। कहने का मतलब ये स्मरण में पूर्ण रूप से नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि उसका राज्य अभिषेक 78 ईस्वी में हुआ था। इसी वर्ष उसने शक संवत भी चलाया था, जो भारत सरकार द्वारा प्रयोग में लाया भी जाता है। तो सही जवाब हो जाएगा डी।
आगे है, बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? इसलिए जो है ये ऊपर वाला डाउटफुल भी है। बुद्ध के उपदेश किससे संबंधित है? सभी ऑप्शन आपके सामने है, थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिए दोस्तों। जो भी हमारे नए साथी जुड़े हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करते चलेगा, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, आचरण की शुद्धता और पवित्रता से संबंधित है बुद्ध का उपदेश। आगे है, सिंधु सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से बताना है कि कौन सा कथन असत्य है। नगरों में नलियों की सुदृढ़ व्यवस्था थी, व्यापार और वाणिज्य में उन्नत में उन्नत देश में था, मातृ देश देवी की उपासना की जाती थी, लोहे लोग जो है लोहे से परिचित थे। कौन सा कथन असत्य है? दोस्तों, असत्य कथन की बात करें तो उस समय जो है लोग लोहे से जो है परिचित नहीं थे। डी सही जवाब हो जाएगा सिंधु सभ्यता में। उस इसलिए जो है उस समय मिट्टी के बर्तन भी बनाए जाते, आप सभी को पता ही है। डेटम रेखा क्या है? डेटम रेखा क्या है? दोस्तों, डेटम रेखा वह रेखा होता है अथवा वह बिंदु होता है, स्थिर बिंदु, जिसके सापेक्ष किसी ऊंचाई पर जाते हुए वस्तु की ऊंचाई या फिर गहराई मापी जाती है। तो इस तरह से इसमें थायोडोलाइट की सहायता ली जाती है। तो इस तरह से इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, समुद्र तल की क्षैतिज रेखा में जिसमें ऊंचाई तथा गहराई मापी जाती हो, ये सही जवाब हो जाएगा। बोकारो इस्पात कारखाना किस विदेशी देश में का सहयोग प्रदान सहयोग प्राप्त किया है, बताइए। बोकारो इस्पात कारखाना में किस विदेशी देश का सहयोग प्राप्त किया गया है? इंडिया का तो कुछ है ही नहीं लगता है। दोस्तों, बोकारो स्टील प्लांट जो है इसमें विदेशी का सहयोग लिया गया है, तो वह कौन सा विदेशी होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा पूर्व सोवियत संघ का, पूर्व सोवियत संघ का। तो इस तरह से डी सही जवाब हो जाएगा। विश्व का चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? जहां पर सबसे ज़्यादा ईख होगा वहीं पर सबसे ज़्यादा शक्कर बनेगा और चीनी भी बनेगा। तो इसका सही जवाब दोस्तों क्या होगा? क्यूबा का दोस्तों आप नाम सुने हैं, क्यूबा, ये सही जवाब हो जाएगा। इन्हें चीनी का कटोरा कहा जाता है, विश्व का चीनी का कटोरा। भारत के महान ज्योतिष आचार्य आर्यभट्ट का बिहार के किस नगर से गहरा संबंध था? बिहार के महान ज्योतिष आचार्य जो थे आर्यभट्ट, बताना है कि बिहार के किस नगर से गहरा संबंध था।
दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा पाटलिपुत्र से रिलेट करता है, बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है नालंदा विश्वविद्यालय का वैभव किसके हाथों नष्ट हुआ? काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नालंदा विश्वविद्यालय का वैभव किसके हाथों नष्ट हुआ? दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो बख्तियार खिलजी हो जाएगा सही जवाब, डी सही जवाब हो जाएगा। बिहार का शोक नदी किसे कहा जाता है, जिसके नाम पर इस चैनल का नाम भी रखा गया है? और ये क्वेश्चन जो है बहुत बार आ चुका है और हम भी इस चैनल पर बहुत बार अपलोड कर चुके हैं। बिहार का शोक नदी किसे कहा जाता है? दोस्तों आप समझ ही गए होंगे, Kosi study Kosi YouTube channel है, तो यहाँ पर जो है बी सही जवाब हो जाएगा। गंगा के दक्षिण भाग में पुरानी जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से पुकारा जाता है? गंगा के दक्षिणी भाग में जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी है उसे किस नाम से पुकारा जाता है? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा कटेल कैवाल मिट्टी, डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है बिहार में कोसी परियोजना के निर्माण का श्री गणेश कब हुआ था? यानी कि बिहार में कोसी परियोजना का निर्माण कब आरंभ हुआ था? ऑप्शन आपका ऊपर में है, यहां पर बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों। उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौवन। दोस्तों कोसी परियोजना का जो आरंभ हुआ उन्नीस सौ बावन में हुआ, सी सही जवाब हो जाएगा। बिहार में किस वर्ष दूरदर्शन का केंद्र स्थापित किया गया था? बिहार में किस वर्ष दूरदर्शन का केंद्र स्थापित किया गया था? दोस्तों सर्वप्रथम दूरदर्शन जो है मुजफ्फरपुर में लगाया गया था, ध्यान में रखिए मुजफ्फरपुर में लगाया गया था। और ईस्वी की बात करें तो 1978 ईस्वी, सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ क्या है? जयदेव द्वारा लिखित ग्रंथ क्या है? दोस्तों गीत गोविंद जो है जयदेव द्वारा लिखा गया है। आप जो है दसवां का सेकंड संस्कृत पढ़े होंगे तो उसमें भी आपको जयदेव कहानी मिला होगा। आगे है दोस्तों साला आ, सालारंगज सालारगंज सालारगंज है, सालारगंज म्यूजियम कहाँ स्थित है? सालारगंज म्यूजियम कहाँ स्थित है? पटना में, हैदराबाद में, नई दिल्ली में या फिर लखनऊ में?
दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो सही जवाब हो जाएगा हैदराबाद में स्थित है। कहाँ स्थित है? सालारगंज म्यूजियम हैदराबाद में स्थित है। आगे है भारत द्वारा विकसित मानव रहित यान, यानी कि मानव रहित यान कौन सा है? त्रिशूल, निशांत, लक्ष्य या फिर नाग। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो लक्ष्य विमान का नाम सुने ही होंगे, जो भारत द्वारा विकसित किया गया है, तो सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है हिंदी साहित्य में सुकुमार कवि किसे कहा गया है? हिंदी के क्वेश्चन में दोस्तों गद्य पद में ये हो चुका है। सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? दोस्तों सुमित्रानंद पंत को जो है सुकुमार कवि के नाम से जाना जाता है। बी सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस पात्र की रचना विलियम शेक्सपियर ने नहीं किया है? इसका मतलब तीन ऐसे ऑप्शन है जिसका रचना विलियम शेक्सपियर द्वारा किया गया है, बाद बाकी नहीं। दोस्तों मैं मैकाबर का नाम सुने ही होंगे। मैकाबर जो है शेक्सपियर द्वारा रचित नहीं है, बाद बाकी सभी शेक्सपियर द्वारा रचना की गई है। एडम, बूट्स, एंटोनियो ये सभी शेक्सपियर द्वारा रचित है। आगे है ग्रैंड स्लैम जीतने वाली पहली भारतीय बालिका खिलाड़ी कौन है? ग्रैंड स्लैम जीतने वाली पहली भारतीय बालिका खिलाड़ी कौन सा है? दोस्तों सही जवाब क्या होगा? सानिया मिर्जा का नाम आप सुने ही होंगे। बिल्कुल दोस्तों जो भी सी लिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। आगे है तमसो मा ज्योतिमर ज्योतिर्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय यह पंक्ति कहाँ से ली गई है बताइए दोस्तों। तमसो मा ज्योतिर्गमय बताना है यह पंक्ति कहाँ से ली गई है। दोस्तों इसका सही जवाब अगर बात करें तो इसका हो जाएगा ये जो है ऋग्वेद का नाम सुने ही होंगे, ऋग्वेद से लिया गया है ये पंक्ति। आगे है दोस्तों बगलिहार बगलिहार हाइडल परियोजना जो हाल ही में खराबों स्थिति में थी, आपको बताना है किस नदी पर बनाई जा रही है। अब ये पूर्ण हो चुका है दोस्तों, खबरों में थी, सॉरी खबरों में थी। बगलिहार हाइडल परियोजना जो अब समाप्त हो चुकी है, खबरों में थी, यह बताना है किस नदी पर अवस्थित है।
दोस्तों चिनाव नदी का आप नाम सुने होंगे और ये चिनाव नदी पर अवस्थित है, तट पर अवस्थित है, तो डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, निम्नलिखित में से स्मॉल इज ब्यूटीफुल पुस्तक के लेखक कौन है? जो छोटी चीज़ होती है वो बहुत ही सुंदर होती है, आपको बताना है कि इनके लेखक कौन हैं। दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा E F Subhakar. E F Subhakar द्वारा स्मॉल इज ब्यूटीफुल लिखा गया है, ए सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, चीन निम्नलिखित में से किस खेल का मेजबान देश होगा? चीन जो है निम्नलिखित में से किस खेल का मेजबान देश होगा? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा एशिया गेम्स 2010 का जो है मेजबान देश बना है, ये सही जवाब हो जाएगा। इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी, इंद्रिय इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी अवार्ड बताना है, इससे जो है पुरस्कृत रमा वैद्यनाथ किस कला क्षेत्र से संबंधित है? यानी कि वो राम रमा वैद्यनाथ जी को इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी अवार्ड से सम्मानित किया गया है, आपको बताना है किस क्षेत्र से संबंधित है। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा नृत्य से संबंधित है, ए सही जवाब हो जाएगा। आगे दोस्तों आपका सामान्य विज्ञान यानी कि साइंस से क्वेश्चन आने वाला है, दो चार क्वेश्चन और है, इन्हें देख लेते हैं। ओलंपिक 2004 भारत के राष्ट्रीय ध्वजवाहक का सम्मान किसे मिला है, बताइए। 2004 में जो ओलंपिक हुआ है तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वजवाहक का सम्मान इसमें किसको मिला है? अंजलि भागवत को, अंजू बॉबी जॉर्ज को, अन्नपूर्णा पोपट को या फिर के एम बीना मोल को। दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा अंजू बॉबी जॉर्ज को मिला है, बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, अनुसूचित जाति जनजातियों के लिए राष्ट्रीय उद्योग के अध्यक्ष कौन है? अनुसूचित जाति या फिर जनजाति, अनुसूचित जनजाति है केवल, इसके लिए राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष हैं सूरजभान, तापिर गाओ, कुंवर सिंह या फिर जसवंत सिंह। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा कुंवर सिंह, सी सही जवाब हो जाएगा। कितने पाकिस्तान नामक पुस्तक किसकी रचना है? कितने पाकिस्तान, किसने नहीं है, कितने पाकिस्तान, इसका रचना किसने किया है? खुशवंत सिंह, भीष्म साहनी, कमलेश्वर या फिर अमृता प्रीतम।
दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा कमलेश्वर, कमलेश्वर जी हो जाएंगे सी सही जवाब। किसने पाकिस्तान, कितने पाकिस्तान कमलेश्वर जी द्वारा लिखित है। वंदे मातरम योजना किसके लिए है? वंदे मातरम योजना किसके लिए है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वंदे मातरम योजना किसके लिए है? दोस्तों गर्भवती महिलाओं के लिए वंदे मातरम योजना चलाई गई है, तो इसके इसके माध्यम से जो है आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है, तो ये सही जवाब हो जाएगा। आगे हैं दोस्तों आपका साइंस से 20 क्वेश्चन को देखेंगे अभी। पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? जो भी हमारे नए साथी जुड़े हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। दोस्तों इसका पीडीएफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब दिया गया है। ये स्पार्क पब्लिकेशन का है, मार्केट में आपको हो सकता है नहीं भी मिले, अगर मिले भी तो ये वाला नहीं मिलेगा क्योंकि ये थोड़ा पुराना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पीडीएफ बना हुआ है, अपलोड भी है, डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? इसका सही जवाब हो जाएगा जॉन साल्ड ने। किसने किया था? जॉन साल्ड ने। अब दोस्तों कोरोना वायरस टीका भी चलाया जाएगा पूरा विश्व स्तर पर, जिससे कि उसका टीका चलने से सभी सुरक्षित रह सके। बन रहा है, तैयार होने में सभी मसरूफ़ हैं, तो ज़रूर तैयार होगा। निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होते हैं? निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होते हैं? दोस्तों फर्न का नाम आप सुने ही होंगे, इसमें फूल नहीं होते हैं। आगे है, एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बायोलॉजी हर चैप्टर से है। आपको बताना है इस श्वसन चैप्टर में कि एक स्वस्थ मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा 120 या 180 होता है। इसमें प्रकुंचन पारे का दाब 120 होता है, जबकि संकुचन यानी कि अनुशीथलन पारे का दाब 80 एम एम स्तंभ के बराबर होता है। तो ध्यान रखिए बी आपका सही होगा, ये प्रकुंचन और ये हो जाएगा अनुशीथलन। आगे है, कार में दृश्य अवलोकन के लिए किस प्रकार के शीशे का प्रयोग किया जाता है? दृश्य अवलोकन के लिए किस प्रकार के किस प्रकार के शीशे का प्रयोग किया जाता है?
दोस्तों, मोटर कार हो या फिर बसें हो या फिर जो भी हो, इन सब के पीछे और आगे दृश्य अवलोकन के लिए ड्राइवर के बगल में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, आभासी बनता है, सीधा बनता है और वस्तु से बड़ा बनता है और सॉरी वस्तु से छोटा बनता है। इसका दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है, इसलिए उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो दृश्य अवलोकन यानी कि पश्च दृश्य के रूप में, यानी कि कह सकते हैं उत्तल दर्पण के रूप में जो यूज किया जाता है वो होता है उत्तल दर्पण, जो भी हो आईना। आगे है, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन के कारण से जमता है? पंद्रह दोस्तों दस मिनट का और बनेगा वीडियो, आप हमारे साथ बने रहिए, अंत तक बने रहिए। आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज चला रहे हैं, तो आप सभी इसका बेनिफिट जरूर लीजिए। दोस्तों, रक्त का थक्का बनने में जो विटामिन कार्य करता है वो है विटामिन के। क्या हो जाएगा? विटामिन के सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ओ क्या आ गया, तो इस तरह से इसका सही जवाब विटामिन के हो जाएगा। आगे है, बीसीजी का टीका नवजात शिशु को कितने दिन के भीतर लगाना चाहिए? क्या होगा फ्रेंड्स, बीसीजी का टीका लगाया जाता है नवजात शिशु को, बताना है कितने दिनों के अंदर लगाया जाना चाहिए। दोस्तों सात दिन के अंदर लगाया जाना चाहिए। बी आपका सही जवाब हो जाएगा। आप सभी थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिएगा। पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होती है? पादप कोशिका जंतु कोशिका, पादप हो गया कि पौधे और जंतु हो गया जीव जंतु, और ये दोनों जो है किस प्रकार से एक दूसरे से भिन्न होती है? माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका भित्ति, जीव द्रव्य की उपस्थिति के कारण या फिर कोशिका केंद्रक के कारण। दोस्तों कोशिका पादप को, ये सॉरी पादप कोशिका में कोशिका भित्ति पाया जाता है, परंतु जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाया जाता है। तो बी आपका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी आपका सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? आप सभी जानते हैं और काफी इंपॉर्टेंट भी है। भोजन का अधिकांश पाचन कहाँ मतलब कि हो जाती है? नाइन्थ और टेंथ में भी दोस्तों हम लोग ये पढ़ चुके हैं। छोटी आंत सबसे बड़ी आंत होती है, तो यहाँ पर हो जाएगा सी सही जवाब।
दो से चार मिनट का और वीडियो बनेगा। मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? बताइए दोस्तों, मानव शरीर में क्रोमोसोम क्रोमोसोम की संख्या पूछा गया है, जोड़ा नहीं पूछा गया है। और दोस्तों क्रोमोसोम की संख्या जो होती है वो हो जाएगा छियालीस, यानी कि तेईस जोड़ा। जोड़ा रहता तो तेईस लेते। आगे है खाद्य संरक्षण फूड प्रोसेसिंग हेतु प्रयुक्त किया जाता है। खाद्य संरक्षण हेतु क्या प्रयोग में लाया जाता है? दोस्तों बेंजोइक अम्ल का नाम सुने ही होंगे। यह एक श्वेत क्रिस्टलीय पदार्थ होता है और यह प्रकृति में यह जो है पौधे में पाया जाता है। एवं औद्योगिक के रूप में अगर बात करें तो इस दृष्टिकोण से टॉलविन के ऑक्सीकरण से बनाया जाता है। यह मुख्य रूप से खाद्य पदार्थों के खराब होने से बचाव के लिए प्रयोग में लाया जाता है, इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा बेंजोइक एसिड। ठीक, बेंजोइक एसिड क्या है? यह एक श्वेत क्रिस्टलीय पदार्थ है जो पौधा में पाया जाता है। आगे है, द्रव को एकत्रित होने पर मांसपेशियां थकान का अनुभव करने लगती है। द्रव का किस द्रव को एकत्रित होने से? दोस्तों आप सभी को पता है जब कभी-कभी शरीर में दर्द या क्रैम्प उत्पन्न होते होने लगता है तो लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है, इसलिए दोस्तों सही जवाब हो जाएगा ए, लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है तो इससे शरीर में दर्द या क्रैम्प उत्पन्न होने लगता है। आगे है, अस्त होते समय सूर्य लाल दिखाई देता है किस कारण से? काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सूर्य अस्त होते समय और उदय होते समय भी लाल दिखाई देता है, क्या कारण है? दोस्तों अगर कारण की बात करें तो सूर्योदय एवं सूर्यास्त होते समय क्षैतिज के समीप होता है, अतः प्रकाश को वायुमंडल में अधिक दूरी तय करना पड़ता है। जैसे ही अधिक दूरी तय करेगा, डिस्टेंस तय करेगा, तो निश्चित रूप से है जो भी प्रकाश होंगे वो प्रकीर्णित ज़्यादा होंगे। तो लाल रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, जिसके कारण इसकी किरणें बहुत कम बिखरती है और शेष रंग जो होती है वायुमंडल में पूर्ण रूप से बिखर जाती है, तो लाल रंग ही हम तक पहुंच पाता है। तो इसलिए दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा प्रकाश का प्रकीर्णन। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हार्मोन माना जाता है? मतलब कौन सा विटामिन है जो हार्मोन माना जाता है? दोस्तों विटामिन डी जो है यह एक हार्मोन की तरह काम करता है, डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, सर्वाधिक क्रियाशील हेलोजन कौन सा है? हेलोजन क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन हो जाएगा हेलोजन। आपको बताना है सबसे ज्यादा क्रियाशील कौन सा है।
दोस्तों फ्लोरीन भी आपका हेलोजन ही है और ये सबसे ज़्यादा क्रियाशील होता है। आगे है, मानव शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किसके माध्यम से की जाती है? बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मानव शरीर में ऑक्सीजन की पूर्ति किस माध्यम से की जाती है? सही जवाब हो जाएगा लाल रक्त कोशिकाओं के माध्यम से की जाती है, ए सही जवाब। आगे है, पृथ्वी तल से किसी वस्तु का पलायन वेग निम्नलिखित पर निर्भर करता है। पृथ्वी तल से किसी वस्तु का पलायन वेग किस पर निर्भर करता है? दोस्तों क्या होगा सही जवाब? दोस्तों पृथ्वी तल से किसी भी वस्तु का पलायन वेग जो होता है वह निर्भर करता है प्रक्षेप किए जाने के स्थान पर। जी हाँ दोस्तों, प्रक्षेप किए जाने के स्थान पर। इसका अगर बात करें पलायन वेग का मान कितना होता है, तो दोस्तों पलायन वेग का मान ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। अगर इस वेग से किसी वस्तु को फेंक दिया जाए तो वो दोबारा पृथ्वी पर वापस लौट करके नहीं आएगा। तो ध्यान में रखिए, इस क्वेश्चन पर थोड़ा हमको डाउट भी है, उस जो मान बताए हम, लेकिन इसका आंसर जो होगा वो सी होगा। आगे है, जल का वाष्प में परिवर्तन होना क्या कहलाता है? जल का वाष्प में परिवर्तन होना क्या कहलाता है? दोस्तों ये भौतिक परिवर्तन है, जल का वाष्प में बदलना, फिर वाष्प से पानी में बदलना, बर्फ में बदलना, ये भौतिक परिवर्तन है। बी सही जवाब हो जाएगा। प्राकृतिक रबर का बहुलक है, प्राकृतिक रबर, रबर किसका बहुलक होगा? काफी बार दोस्तों बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है। यह जो है आइसोप्रीन के बहुलक है, बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, गोदुग्ध में, गोदुग्ध में पीलेपन का कारण है। दोस्तों कल भी ये क्वेश्चन आया था, दूध जो होता है पीला होता है, क्यों होता है पीला, और पीला हम लोगों के लिए हानिकारक है या फिर कह सकते हैं लाभकारी होता है, क्या होता है? दोस्तों दूध जो पीला होता है वो सबसे ज़्यादा उत्तम प्रकार के दूध होते हैं और उसमें जो है केरोटीन ज़्यादा होता है, तो ये पीला का कारण है केरोटीन। तो इस तरह से सी सही जवाब हो जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किए तो अभी तक लाइक जरूर कर दीजिए, आपका लाइक हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर, और लास्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और आपको बताना है डायनेमो का कार्य है।
डायनेमो का कार्य क्या है? पहला ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना, या फिर यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना, या फिर विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलना। दोस्तों बहुत बार हम लोग कन्फ्यूज आ जाते हैं, यांत्रिक को विद्युत में बदलेंगे या फिर विद्युत को यांत्रिक में बदलेंगे। तो दोस्तों बहुत बार हम लोगों के साथ ये कन्फ्यूजन होती है। तो इस तरह से आपको बताना है कि सही जवाब क्या होगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर फीडबैक दीजिएगा, और वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। हमारे नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ घंटी को दबाने के बाद ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ आप अपनी सुरक्षा हेतु मास्क का यूज ज़रूर कीजिए, क्योंकि ज़िंदगी रही तो आगे दिन और भी जी लेंगे। लेकिन दोस्तों कोरोना वायरस से आप ज़रूर जो है परहेज रहें, किसी भी तरह से लापरवाही नहीं करें। खाने पीने की कोई भी चीज़ हो या फिर स्पर्श से संबंधित ही क्यों ना हो, हमेशा साफ सुथरा रहें। जो सरकार द्वारा अभी निर्देश चलाया जा रहा है कोरोना वायरस के प्रति, तो उस निर्देश का सख्ती रूप से पालन करें। सरकार के लिए नहीं, दुनिया के लिए नहीं, आप अपनी दुनिया के लिए, आप अपने परिवार के लिए, यानी कि परिवार के लिए आप खुद दुनिया हो, तो आप कम से कम अपने परिवार के लिए जो है सावधानी को ज़रूर बरतें और सुरक्षित रहें। तो दोस्तों इस तरह से मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, फिर से मुलाकात होगी नए सेशन के साथ। इसका पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।